नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Dev GK tricks में। तो दोस्तों यहाँ पर काफ़ी कमेंट आ रहे थे कि सर अर्थशास्त्र से संबंधित अर्थात अर्थव्यवस्था से संबंधित आप वीडियो लाइए, और हम यहाँ पर जो भी वीडियो आपके लाए हैं वो आपके आए हुए प्रश्न 2019, 2018, 2017 तक के क्वेश्चन आपके ले लिए हैं, ठीक है। और आपके एसएससी एग्जाम में आपके क्वेश्चन ज़्यादा पूछे जाते हैं इकोनॉमिक्स से, तो वहाँ से ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन आपके मिल चुके हैं। तो ये आपके कह सकते हैं किसी भी एग्जाम में आप चाहे UPSSSC दें या आपका किसी में दें, तो यहाँ पर आपको ये कह सकते हैं काम देंगे, ठीक है। तो आप अगर टेस्ट को लगा देते हैं तो काफ़ी अच्छा स्कोर आपका हो जाएगा, और आए हुए आपके प्रश्न होते हैं तो आपको लगभग पूरी की पूरी इकोनॉमिक्स जो होती है वो आपकी इसी में हो जाएगी। शेष आपका जो बचा होता है आपके करंट अफेयर का होता है, तो वो करंट अफेयर का वीडियो हम आप अपलोड करते हैं, तो उसके माध्यम से करंट अफेयर आप भी कंप्लीट कर सकते हैं, ठीक है। तो इस प्रकार से करंट अफेयर और इकोनॉमिक्स के माध्यम से ये सब्जेक्ट आपका मजबूत हो जाएगा, ओके। तो यहाँ पर जितने बच्चे जुड़ चुके हैं सभी बच्चे वीडियो लाइक कर दें, शेयर भी कर दें। हमारी आवाज़ आ रही होगी? आ रही है। चलिए तो यहाँ पर स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर आपका पहला प्रश्न कह रहा है मांग में कमी और पूर्ति में वृद्धि का संतुलन कीमत पर क्या प्रभाव पड़ेगा। देख सकते हैं कि मांग में कमी हो और आपूर्ति में वृद्धि का जो संतुलन कीमत पर प्रभाव पड़ेगा तो क्या प्रभाव पड़ेगा। यहाँ पर आपका जो जवाब हो जाएगा पहले का, देखो टफ हो सकता है, इकोनॉमिक्स है, ठीक है। तो यहाँ पर आपका जो जवाब हो जाएगा आपका एक हो जाएगा कि संतुलन मूल्य घट जाएगा। क्या हो जाएगा? संतुलन मूल्य घट जाएगा। अभी समझ लीजिए कि यदि किसी वस्तु की मांग अधिक हो एवं आपूर्ति कम हो तो वस्तु का मूल्य बढ़ जाएगा, ठीक है। और अगर इसके विपरीत देखा जाए कि यदि किसी वस्तु की मांग कम हो तथा आपूर्ति अधिक हो तो वस्तु का मूल्य कम हो जाता है। आप देखते हैं, ठीक है, अपने ये लाइफ से जुड़े पॉइंट सोच सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन का आते हैं। क्वेश्चन आपसे अगला दिया है कि अर्थव्यवस्था की ऐसी स्थिति को क्या कहा जाता है जिसमें एक खरीदार एवं कई विक्रेता हों। देखिए एक खरीदार हो और कई विक्रेता हों तो इसे हम लोग क्या कहेंगे। टू का सही जवाब दीजिए। तो यहाँ पर आपका कह सकते हैं ऐसे जो बाजार होते हैं उसको हम लोग बोलते हैं एक क्रेता बाजार। क्या बोलते हैं? एक क्रेता बाजार बोलते हैं। ऑप्शन राइट आपका यहाँ पर सी हो जाएगा, ठीक है। चलिए यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन का आते हैं। क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है कि लॉरेंज वर्क वक्र क्या दर्शाता है। ये भी क्वेश्चन बहुत पूछा जा रहा है कि लॉरेंज वक्र क्या दर्शाता है। लॉरेंज वक्र क्या दर्शाता है? तो ये दर्शाता है आपके आय का विवरण, ठीक है। ऑप्शन राइट आपका डी हो जाएगा, आय का वितरण दर्शाता है, अर्थात लॉरेंज वक्र आय के वितरण को दर्शाता है।
इसके सापेक्ष गरीबी को मापा जाता है और यह वक्र जितनी ही पूर्ण समता रेखा के आ, कह सकते हैं समता रेखा के पास होने की आय विषम उतनी ही आपकी कम हो जाती है। ठीक है, ये आपके 1905 में विकसित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन का आते हैं। क्वेश्चन आपसे अगला है कि आपूर्ति पक्ष का अर्थशास्त्र किस पर आधार अधिक जोर देता है? आपूर्ति पक्ष का अर्थशास्त्र किस पर अधिक जोर देता है? तो ये आपका जो आपूर्ति पक्ष का अर्थशास्त्र होता है वो आपकी निर्माता पर फोकस देता है, अर्थात कि गौण आपूर्ति आपके कह सकते हैं कि अर्थशास्त्र आर्थिक विकास का लक्ष्य प्राप्त करने के लिए और वित्तीय नीति का बल देता है। यहाँ पर आपका जो ऑप्शन राइट आपका ए सही हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन आपका पूछा गया है यहाँ पर कि अर्थशास्त्रियों के लिए यहाँ पर क्या खाली स्थान भर दें कि ये जवाब पूरा हो जाएगा। तो अर्थशास्त्रियों के लिए मांग का अर्थ, यहाँ पर अगर आपका डी भर दिया जाए कि अर्थशास्त्रियों के लिए मांग का अर्थ किसी उत्पाद का सेवा की वह मात्रा जिसे लोग खरीदने के लिए तैयार एवं सक्षम दोनों हैं। ठीक है, ये आपका यहाँ पर डी आपका यहाँ पर भरा जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन आपका पूछा गया है कि जब स्थानपन्न उत्पादों की कीमत में वृद्धि होती है तो मांग वक्र रेखा में क्या परिवर्तन होता है? चलिए थोड़ा टफ हम बोल दिए कि आपके लिए ये टेस्ट पेपर टफ हो सकता है, लेकिन फिर भी आपको एक दो वीडियो देख लेना चाहिए। ठीक है, तो यहाँ पर आपका जो सिक्स नंबर है इसका सही जवाब हो जाएगा कि ये आपकी बाहर की ओर खिसकेगी। ठीक है, आपके कह सकते हैं जब आपके स्थापन्न उत्पादों की कीमत में वृद्धि होती है तो जो मांग वक्र होता है तो उसमें क्या परिवर्तन है, तो बाहर की ओर खिसकती है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, कह रहा आपसे कि कंपनियों की उत्पादकता में वृद्धि का आर्थिक प्रभाव क्या है। देखते हैं कंपनियों की उत्पादकता में वृद्धि का जो आर्थिक प्रभाव होता है क्या होता है। यहाँ पर सेवन का ऑप्शन राइट आपका जवाब हो जाएगा। यहाँ पर सकल घरेलू उत्पाद में वृद्धि, अगर कंपनियों की उत्पादकता में वृद्धि होए तो आपकी कह सकते हैं जीडीपी में आपकी वृद्धि होती है। ऑप्शन राइट आपका बी हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है कि एक बाजार में किसी संपत्ति को खरीदने और उसी आ, समय किसी दूसरे बाजार में ऊंची कीमतों पर वैसी संपत्ति बेचने को अर्थशास्त्र में क्या कहा जाता है। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि कोई चीज़ आपने खरीदा है और उसको दोबारा से अगर बेच देते हैं ऊंची कीमत में, तो ऐसी स्थिति को हम बोलते हैं अर्थशास्त्र में अंतरपणन। क्या बोलते हैं? अंतरपणन बोलते हैं, याद रखिएगा। ठीक है, ऑप्शन राइट आपका सी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि कुछ ही फार्मों के प्रभुत्व वाली बाजार संरचना को क्या कहा जाता है? कुछ ही फार्मों के प्रभुत्व वाली बाजार संरचना को क्या कहा जाता है? चलिए टेन का जवाब दीजिए। कुछ ही फार्मों के प्रभुत्व वाली बाजार संरचना को क्या कहते हैं? इसे बोलते हैं पूर्ण प्रतियोगिता बाजार। ऑप्शन राइट आपका यहाँ पर फर्स्ट हो जाएगा कि कुछ फार्मों के प्रभुत्व वाली बाजार संरचना को हम लोग कह सकते हैं क्या बोलेंगे?
सॉरी, यहाँ पर आपको अल्प अधिकार बोलेंगे क्योंकि कुछ ही बोला है, कुछ ही फार्मों के प्रभुत्व वाली बाजार संरचना को बोलते हैं अल्प अधिकार बोलते हैं, ठीक है। क्या बोलते हैं? अल्प अधिकार बोलते हैं, ठीक है। ऑप्शन राइट आपका बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है कि किसी अर्थव्यवस्था में सामान्य मूल्य स्तर में निरंतर वृद्धि को क्या कहा जाता है? तो अगर सामान्य मूल्य में निरंतर वृद्धि हो रही है तो ऐसी स्थिति को हम लोग क्या कहेंगे? चलिए, तो भाई अगर समान मूल्य में अगर निरंतर वृद्धि आपकी हो रही तो उसे मुद्रास्फीति कहते हैं। ऑप्शन राइट आपका बी हो जाएगा आपकी इसमें, ठीक है, मुद्रास्फीति। अर्थात कि जब किसी अर्थव्यवस्था में सामान्य कीमत स्तर लगातार बढ़ने लगता है तथा मुद्रा का मूल्य लगातार कम होता है तो यह स्थिति मुद्रास्फीति होती है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, कह रहा आपसे यहाँ पर कि अर्थशास्त्र में कौन सा सिद्धांत यह प्रतिपादित करता है कि कोई देश वही निर्यात करता है जिसका वह कुशलतापूर्वक और बहुतायत में उत्पादन करता है। चलिए बारह का जवाब यहाँ पर एक बार फिर से पढ़ लीजिए कि अर्थशास्त्र में कौन सा सिद्धांत यह प्रतिपादित करता है कि कोई देश वही निर्यात करता है जिसका वह कुशलतापूर्वक और बहुतायत में उत्पादन करता है। ये होता है आपका हेक्शर ओहलिन मॉडल, ये आपका होता है, ठीक है। कौन सा? हेक्शर ओहलिन मॉडल होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है कि देशों की तुलना करने के लिए प्रमुख अर्थशास्त्री विशेषता उनकी है। अर्थात यहाँ पर कि देशों की तुलना करने के लिए प्रमुख अर्थशास्त्री विशेषता उनकी ये होती है, आय की विशेषता होती है। क्या होती है उनकी विशेषता? उनकी आय आपकी होती है। कोई अगर तुलना करे तो उनकी आय की ही तो करेंगे ना, ठीक है। ऑप्शन राइट आपका फर्स्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला है कि किसी वस्तु या सेवा की मांग जो किसी अन्य वस्तु की मांग का परिणाम है उसे क्या कहा जाता है? किसी वस्तु या सेवा की मांग जो किसी अन्य वस्तु की मांग का परिणाम है उसे हम लोग क्या कहेंगे? चौदह का ऑप्शन राइट यहाँ पर जवाब हो जाएगा आपका बी नंबर, उसे बोलते हैं व्युत्पन्न मांग बोलते हैं। क्या बोलते हैं भाई? तो उसे व्युत्पन्न मांग बोला जाता है, याद रखिएगा, ठीक है, व्युत्पन्न मांग बोले जाते हैं। और इस प्रकार की मांग में श्रम की सहायता से अन्य वस्तुओं का उत्पादन भी किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है कि किस अर्थशास्त्री ने अवसर लगातार का सिद्धांत प्रतिपादित किया था? तो अवसर लागत, सॉरी, लगातार नहीं है, अवसर लागत का सिद्धांत प्रतिपादित किया था। यहाँ पर किसने किया था अवसर लागत का? ये है आपके जो ग्राटफील्ड हैबरलर, ऑप्शन आपका ए हो जाएगा। ये हैं, इन्होंने इस सिद्धांत को कह सकते हैं वैकल्पिक लागत के रूप में जाना है। यहाँ पर आपका जवाब हो जाएगा, आपका फर्स्ट नंबर हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि राष्ट्रीय आय का आकलन करते समय निम्नलिखित में से किसकी गणना नहीं की जाती है?
राष्ट्रीय आय में भाई हम लोग किसका आकलन नहीं करते हैं? जब किसी देश की राष्ट्रीय आय निकालते हैं तो उस समय गणना किसकी नहीं करते हैं? याद रखिएगा कि गृहिणी की सेवाएँ, ठीक है, किसी गृहिणी द्वारा दी गई सेवाएँ इस प्रकार जैसे कि पारिवारिक क्रिया हो गई जिसका कोई अर्थपूर्ण परिणाम नहीं होता है, ठीक है, तो ये राष्ट्रीय आय का हिस्सा नहीं मानी जाएँगी, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि भारत में पहली बार वैज्ञानिक तरीके से राष्ट्रीय आय की गणना करने वाले अर्थशास्त्री कौन थे? तो यहाँ पर देख सकते हैं वैज्ञानिक तरीके से पहली बार आपकी राष्ट्रीय आय की गणना किए थे, ये अर्थशास्त्री कौन है? यहाँ पर सत्रह का ऑप्शन राइट जवाब हो जाएगा आपके B, V K R V Rao, ठीक है, आपके doctor V K R V Rao थे, इन्होंने उन्नीस सौ इक्यानवे में राष्ट्रीय आय का पहला अनुमान लगाया था, ठीक है। और यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन का आते हैं। क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है कि निम्नलिखित में से कौन संपत्ति के श्रम सिद्धांत से संबंधित है? संपत्ति के श्रम सिद्धांत से संबंधित है, कौन संबंधित है? चलिए अठारह का जवाब दीजिए। यहाँ पर अठारह का ऑप्शन राइट आपका जवाब हो जाएगा बी, जॉन लॉक, ठीक है। संपत्ति के श्रम सिद्धांत जो संबंधित है वो आपकी कौन है? ये आपके हैं जॉन लॉक हैं, ठीक है। और इस सिद्धांत में उन्होंने प्रकृति द्वारा प्रदत्त उपहारों, साधनों पर श्रम के उपक्रम द्वारा प्राप्ति को संपत्ति का मूल सिद्धांत बताया है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है कि निम्नलिखित में से कौन सी वस्तु की मांग लगभग पूर्णतः बेलोचदार होती है? कौन सी वस्तु की मांग लगभग पूर्णतः बेलोचदार होती है? तो यहाँ पर आपकी 19 में जवाब हो जाएगा आपका यहाँ पर फोर, आधारभूत खाद्यान्न। कि किसी भी वस्तु की मांग व मूल्य के मध्य सदैव लचीला संबंध ही पाया जाता है, यहाँ पर याद रखिएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन का आते हैं। क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है कि आर्थिक शब्दावली में निम्न से कौन सा कारक अर्थात उत्पाद या कह सकते हैं वस्तु की व्यक्तिगत मांग का निर्धारण करता है? तो वस्तु की मांग ये कह सकते हैं कि व्यक्तिगत मांग का निर्धारण करता है, कौन करता है? तो यहाँ पर आपका बीस का जवाब हो जाएगा फोर, उपरोक्त विकल्प सही है, अर्थात वस्तु की कीमत, उपभोक्ता की आय, उपभोक्ता की रुचि और पसंद, इन पर निर्भर करता है व्यक्ति मांग, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि ईंट के बाजार को समानता किस श्रेणी के बाजार में रखा जा सकता है? अगर ईंट का बाजार है तो इसे हम लोग किस प्रकार की श्रेणी में रखेंगे? चलिए का इसका जवाब हो जाएगा आपका यहाँ पर फर्स्ट, इसे हम लोग स्थानीय बाजार में रखते हैं। किसमें? तो आपके स्थानीय बाजार में रखते हैं, याद रखिएगा, ठीक है। मतलब कि वह बाजार या स्थल जहाँ इस बात का पूर्वता अनुमान हो कि उत्पादित वस्तुओं को कौन क्रय करेगा, स्थानीय बाजार कहलाता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है कि अर्थव्यवस्था में टेक ऑफ स्टेज का क्या अर्थ है? टेक ऑफ स्टेज का क्या अर्थ है? बाईस का सही जवाब यहाँ पर हो जाएगा आपका फर्स्ट, विकास का चरण। ठीक है, किसी अर्थव्यवस्था में टेक ऑफ स्टेज की स्थिति से आशय विकास की उस सिद्धांतिक व्याख्या से है जिसका प्रतिपादन अमेरिकी शास्त्री आपकी वाल्व रास्टोप, ठीक है, वाल्व रास्टोप ने कह सकते हैं किया था और इस सिद्धांत के द्वारा पांच चरणों की व्याख्या आपकी की गई है। ठीक है, यहाँ पर आपका रास्टोप के अनुसार आपका ये आपका दिया गया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन का आते हैं। क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है कि प्रतिभागिता किसका महत्वपूर्ण तत्व है? प्रतिभागिता किसका महत्वपूर्ण तत्व है? चलिए यहाँ पर आपका जवाब आपका कह सकते हैं क्या हो जाएगा तेईस में, तो तेईस का ऑप्शन राइट आपका जवाब हो जाएगा फर्स्ट नंबर। ये आपका है प्रतिभागिता किसका महत्वपूर्ण तत्व है? तो आपके है लोकतंत्र का है। ठीक है, किसका है आपके? तो लोकतंत्र का हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है आपसे यहाँ पर कि नौ मल्थसवाद सिद्धांत निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? नौ मल्थसवाद सिद्धांत निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? चौबीस का सही जवाब यहाँ पर आपका हो जाएगा संसाधन की कमी। ठीक है, थर्ड नंबर हो जाएगा कि नौ मल्थसवाद सिद्धांत जो आपके थे वह संबंधित थे आपके संसाधन की कमी से थे। ठीक है, संसाधन की कमी से अर्थात जनसंख्या में हो रही निरंतर वृद्धि व आपूर्ति से संसाधनों के मध्य संबंध की व्याख्या करता है इसमें। ठीक है, और खाद्य आपूर्ति में वृद्धि गणितीय रूप से सर्वश्रेष्ठ मानी गई है। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि भारत में योजनाबद्ध अर्थव्यवस्था किस पद्धति पर आधारित है? भारत में योजनाबद्ध अर्थव्यवस्था किस पद्धति पर आधारित है? पच्चीस का जवाब आपका यहाँ पर क्या होगा भाई? पच्चीस का जवाब, तो पच्चीस का जवाब हो जाएगा ऑप्शन आपका डी, भारतीय कह सकते हैं सामाजिक व्यवस्था। तो भारत में योजना अर्थव्यवस्था किस पर पद्धति पर है? तो समाजवादी आपकी व्यवस्था पर है, समाजवादी में। ठीक है, अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प सही नहीं है? ठीक है, कौन सा विकल्प सही नहीं है? तो यहाँ पर कह सकते हैं कि भूमि उत्पादन का पहला कारक होता है, श्रम उत्पादन का तीसरा कारक होता है, श्रम उत्पादन का दूसरा कारक होता है। तो यहाँ पर आपका गलत हो जाएगा आपका कौन सा थर्ड नंबर, श्रम उत्पादन का दूसरा कारक है। तो देखो पहला होता है भूमि, दूसरा होता है श्रम, तीसरा होता है पूंजी और चौथा होता है उद्यमशीलता। तो इसके अनुसार से जो दूसरा होना चाहिए वो आपका कह सकते हैं आपका थर्ड नंबर, ये आपका कह सकते हैं विकल्प सही नहीं आपका हो जाएगा। ठीक है, दूसरे स्थान पर कह सकते हैं कि जो इसमें थे तृतीय स्थान आपका पूंजी का आता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन का आते हैं। क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है कि भोक्ता की तुलना किसके अधीन राजा से की जाती है? उपभोक्ता की जो तुलना होती है, उपभोक्ता की तुलना किसके अधीन राजा से की जाती है? तो यहाँ पर कह सकते हैं किसके अधीन, तो ये आपकी होती है आपकी पूंजीवाद, ठीक है। तो यहाँ पर कह सकते हैं पूंजीवाद की तुलना पूंजा पूंजीवाद के अधीन राजा से की जाती है। ऑप्शन आपका यहाँ पर डी हो जाएगा। मतलब कह सकते हैं पूंजीवाद अर्थव्यवस्था में हमेशा उपभोक्ताओं का आपका दबाव बना ही रहता है, उनका उत्पादकों पर नियंत्रण होता है कि कौन सी वस्तु का उत्पादन हो, यदि ऐसी वस्तु का उत्पादन हो जो उत्पादन को अधिक खरीदना चाहते हो, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन का आते हैं। क्वेश्चन आपसे अगला है कि निम्नलिखित में से कौन सी अल्पाधिकार की एक सामान्य विशेषता है? अल्पाधिकार की एक सामान्य विशेषता है, <clears throat> माफ कीजिए। चलिए 28 का जवाब यहाँ पर आपका 28 का हो जाएगा थर्ड, अल्प विक्रेता अधिक क्रेता। तो याद रखिए कौन सी अल्पाधिकार की एक समान विशेषता है कि अल्प विक्रेता हो अधिक आपके क्रेता, अर्थात बेचने वाले आपके, अ, कम हो और लेने वाले आपके कह सकते हैं ज़्यादा हो, ठीक है। ये आपके अल्पाधिकार की एक समान विशेषता होती है। अगला क्वेश्चन आपका है, यहाँ पर खाली स्थान आपको बनना है। यहाँ पर आपका है कि यदि एकाधिकार फर्म, चलिए इसका जवाब आपका है बी कि अगर एकाधिकार यहाँ पर भर दिया जाए तो आंसर हो जाएगा कि यदि एकाधिकार फर्म की लागत शून्य हो अथवा केवल स्थिर लागत हो तो संतुलन में पूर्ति की मात्रा को उस बिंदु द्वारा दर्शाया जाता है जिस पर औसत संप्राप्ति शून्य होती है। बी नंबर आपका हो जाएगा। अब अगला है कि अर्थशास्त्र में ग्रेशम का नियम संबंधित है। अर्थशास्त्र में ग्रेशम का नियम जो संबंधित है किससे संबंधित है? तो इसका जवाब दीजिए। ग्रेशम का नियम ये संबंधित है आपकी मुद्रा का संचालन से, ठीक है। आपका जवाब आपका डी हो जाएगा। जो ग्रेशम का नियम है, इनका नियम किस पर है? तो मुद्रा के संचालन में है। याद रखिएगा कि ग्रेशम कौन है? तो ब्रिटिश अर्थशास्त्री हैं ग्रेशम ने ब्रिटेन की महारानी एलिजाबेथ के समक्ष इस नियम की व्याख्या किया था, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि किसी देश में मुद्रास्फीति की स्थिति में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? कौन सा कथन सही नहीं है? तो चलिए देख लीजिए यहाँ पर, यहाँ पर इकतीस में, तो यहाँ पर देखिए बी, मजदूरी की तुलना में लाभ तेजी से बढ़ते हैं, ठीक है। मजदूरी की तुलना में लाभ क्या होते हैं? तेजी से बढ़ते हैं आपके मुद्रास्फीति में, जो कि पॉइंट आपका गलत है ये, ठीक है, ये आपका पॉइंट गलत है, मतलब कि तुलना में तेजी से नहीं बढ़ते हैं, ठीक है। तो इकतीस का बी गलत हो जाएगा। अगला है कि निम्नलिखित में से लॉरेंज वक्र क्या दर्शाता है? अभी आपका क्वेश्चन आया था, लॉरेंज वक्र जो दर्शाता है किसको दर्शाता है? ये दर्शाता है आपकी आय विवरण को, ठीक है, डी नंबर आय विवरण को दर्शाता है। अगला क्वेश्चन है कि किस स्थिति में वेतन तथा मूल्य एक दूसरे की ओर तीव्र गति से अनुसरण करते हैं?
बताइए ऐसी कौन सी स्थिति होती है जिसमें वेतन और मूल्य एक दूसरे की ओर ज़्यादा तीव्र गति से अनुसरण करते हैं? तैंतीस का ऑप्शन यहाँ पर जवाब आपका डी, अति मुद्रा स्फीति में। ठीक है, कब? तो अति मुद्रा स्फीति में आपकी होती है, अर्थात कि मुद्रा की अतिस्फीति की स्थिति अत्यधिक कीमत वृद्धि की घोतक होती है, जिसके फलस्वरूप मजदूरों के निर्वाह में कठिनाई उत्पन्न हो जाती है। ठीक है, देखो व्ययों पर उन्हें अपनी आय का अधिक भाग खर्च करना पड़ता है। चलिए अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि मुद्रास्फीति की स्थिति में निम्नलिखित में से कौन सा कथन किसी के संबंध में गलत है? बताइए मुद्रास्फीति में आपका कौन सा कथन यहाँ पर गलत हो जाएगा? तो चौंतीस में यहाँ पर देखते हैं, यहाँ पर आपका पहला पॉइंट है मजदूरी की तुलना में लाभ तेजी से बढ़ते हैं। अच्छा, पूंजी का उन्मूलन होता है, ये भी आपका सही है। जीवन निर्वाह लागत बढ़ जाती है, सही है। देश के निर्यात अधिक प्रतिस्पर्धी हो जाते हैं, तो आपका ये भाई गलत हो जाएगा। ठीक है, आपका ये आपका यहाँ पर गलत है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन आपका है कि भारत में कर्मचारियों की महँगाई भत्ते के निर्धारण का आधार क्या है? अगर भारत में कोई कर्मचारी है उसका महँगाई भत्ता अगर बढ़ाना है तो इससे हम लोग किस प्रकार से निर्धारित करते हैं? पैंतीस का सही जवाब यहाँ पर जवाब हो जाएगा आपका बी, उपभोक्ता मूल्य सूचकांक से। किससे? तो आपके भारतीय अर्थव्यवस्था द्वारा महँगाई भत्ते के निर्धारण उपभोक्ता मूल्य सूचकांक के आधार पर की जाती है। ठीक है, यह चुनी हुई वस्तुओं और सेवाओं की अंकित मूल्य में परिवर्तन की सूचना प्राप्त करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि निम्नलिखित में से किस आय को राष्ट्रीय आय की गणना में शामिल नहीं की जाती है? तो बताइए भाई राष्ट्रीय आय में किसको हम लोग शामिल नहीं करेंगे? छत्तीस का जवाब, छत्तीस का सही जवाब आपका यहाँ पर हो जाएगा क्या? छत्तीस का सही जवाब आपका यहाँ पर हो जाएगा डी नंबर, व्यावसायिक कलाकार की आय को। याद रखिए राष्ट्रीय आय में कभी भी व्यावसायिक कलाकार की आय को शामिल नहीं करते हैं। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि एन एन पी का असंक्षिप्त रूप क्या है? एन एन पी का असंक्षिप्त रूप क्या होगा? सैंतीस का जवाब दीजिए। सैंतीस का ऑप्शन राइट यहाँ पर आपका जवाब हो जाएगा। एन एन पी का जो रूप होता है वो होता है निवल सामान्य उत्पाद। सैंतीस का ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा? आपका यहाँ पर कह सकते हैं कि आपका एन एन पी का संक्षिप्त रूप आपका है। ठीक है, सैंतीस का आपका यहाँ पर जवाब आपका बी होगा भाई, शुद्ध राष्ट्रीय उत्पाद होगा। ठीक है, एन एन पी का होता है शुद्ध राष्ट्रीय उत्पाद होता है भाई, बी नंबर अब होगा। ठीक है, माफ कीजिएगा डी नहीं होगा, आपका बी होगा, याद रखिएगा। ठीक है, बी होगा। ठीक है, शुद्ध राष्ट्रीय उत्पाद। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि किसी भी देश के आर्थिक विकास का सबसे अच्छा सूचक क्या है? अगर किसी भी देश का आर्थिक विकास है तो इसका जो अच्छा सूचक होता है क्या होता है?
तो इसका सूचक होता है प्रति व्यक्ति आय। अगर किसी भी देश की प्रति व्यक्ति आय अच्छी है तो कह सकते हैं उसका आर्थिक विकास भी आपका क्या होगा, अच्छा ही होगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन है कि जब अर्थव्यवस्था में मांग की कमी होती है तो क्या होता है? जब अर्थव्यवस्था में मांग की कमी हो जाए, और जब मांग की कमी हो जाएगी तो आपकी कह सकते हैं निष्क्रियता आ जाएगी। क्या आ जाएगी? निष्क्रियता। अर्थात निष्क्रियता क्या है? तो निष्क्रियता से तात्पर्य होता है उस स्थिति से कि जब अर्थव्यवस्था में दिए गए संसाधनों को पूर्णतः नियोजित करने से उत्पादित उत्पादन की कुल पूर्ति की तुलना में वस्तुओं और सेवाओं की मूल्य जो होती है कुल मांग कम हो जाती है। ठीक है, कुल मांग क्या होती है? कम हो जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि टैक्स आधार में वृद्धि के अनुरूप कर दी कर की दर बढ़ने को क्या कहते हैं? टैक्स आधार में वृद्धि के अनुरूप कर की दर बढ़ने को क्या कहते हैं? तो कर की अगर आपकी दर बढ़ रही है टैक्स आधार में, तो इसे हम जब बोलते हैं उसे बोल देते हैं क्या? यहाँ पर चालीस का फर्स्ट का सही जवाब का क्या हो जाएगा? फर्स्ट का सही जवाब आपका क्या हो जाएगा? चलिए यहाँ पर आपका सही जवाब आपका हो जाएगा बी नंबर, प्रगतिशील कर। ठीक है, प्रगतिशील कर वह होता है जो कर आधार की तुलना में तेजी से बढ़ता है और इस स्थिति में निर्धन व्यक्ति को कम दर से तथा धनी व्यक्ति को ऊंची दर से कर चुकाना पड़ता है। ठीक है, चलिए अगला जवाब है, क्वेश्चन है कि बारहवीं पंचवर्षीय योजना का उद्देश्य क्या था? चलिए बताइए, बारहवीं पंचवर्षीय योजना, आपकी योजनाएँ खत्म हो चुकी फिर भी क्वेश्चन आपके आ रहे हैं, याद रखिएगा। यहाँ पर आपका टू का जवाब हो जाएगा फर्स्ट, तीव्र टिकाऊ और अधिक समावेशी विकास, ऑप्शन आपका यहाँ पर फर्स्ट हो जाएगा। ठीक है, 2012 से 2017 तक आपकी चली थी। ठीक है, तेज अधिक समावेशी सतत विकास। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि जीएसटी के संबंध में आपके जीएसटीआईएन का पूर्ण रूप क्या है? तो यहाँ पर आपको इसका पूर्ण रूप बताना है, जीएसटीआईएन इसका पूर्ण रूप क्या होगा? यहाँ पर इसका सही जवाब का हो जाएगा आपका goods and services tax identification number. ठीक है, ऑप्शन राइट आपका थ्री का हो जाएगा, क्या फोर नंबर आपका हो जाएगा। ठीक है, ये वाला। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि समानांतर अर्थव्यवस्था का क्या तात्पर्य है? समानांतर अर्थव्यवस्था का क्या तात्पर्य है? फोर का जवाब दीजिए। समानांतर अर्थव्यवस्था का तात्पर्य होता है काला धन से होता है। किससे संबंधित होती है? तो समानांतर अर्थव्यवस्था का तात्पर्य होता है काला धन। देखिए, जब कोई संस्था अपनी वास्तविक आय प्रदर्शित नहीं करती है तो वह स्थिति आपकी समानांतर अर्थव्यवस्था कहलाती है, मतलब देश की छिपी हुई अर्थव्यवस्था मानी जाती है। ठीक है, अगले क्वेश्चन का आते हैं। क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है कि किस पंचवर्ष पंचवर्षीय योजना को अर्थव्यवस्था के उदारीकरण के रूप में जाना जाता है? तो पंचवर्षीय योजना को अर्थव्यवस्था के उदारीकरण के रूप में जानते हैं। फाइव का जवाब यहाँ पर ये आपकी है बी नंबर आठवीं पंचवर्षीय योजना। ये आपकी बानवे से सत्तानवे ईस्वी की हुई थी और कह सकते हैं उदारीकरण में जाना जाता है क्योंकि भारत एक जनवरी उन्नीस सौ पंचानवे को डब्ल्यू टी ओ का सदस्य भी बना था, ठीक है। और आठवीं योजना में सर्वोच्च प्राथमिकता मानवीय संसाधनों का विकास, रोजगार, शिक्षा, जन स्वास्थ्य को दी गई थी। इस योजना में कह सकते हैं ढांचे को सशक्तिकरण भी बनाया गया था और इसकी वार्षिक जो वृद्धि दर हुई थी वो आपकी सिक्स पॉइंट एट वृद्धि हुई थी, ठीक है। लक्ष्य था पाँच दशमलव छः, लेकिन वृद्धि आपकी हुई थी छः दशमलव आठ, ठीक है। कहीं ना कहीं आपकी इसमें फ़ायदा ही हुआ था। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किस भारतीय पंचवर्षीय योजना ने सभी विकासात्मक प्रयासों के सार के रूप में मानव विकास को मान्यता दिया है? यहाँ पर आपकी जो मानव विकास को ज़्यादा से ज़्यादा प्रोत्साहित किया है, ये आपकी पंचवर्षीय योजना कौन सी है? यहाँ पर आपका कह सकते हैं जवाब हो जाएगा फर्स्ट, ये आपकी आठवीं पंचवर्षीय योजना, ठीक है, ए नंबर आपका हो जाएगा। अगला है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक प्रत्यक्ष कर नहीं है? बताइए भाई, प्रत्यक्ष कर आपका कौन सा नहीं होगा सेवन नंबर में। यहाँ पर आपका जवाब देखिए कि जो आयकर है, संपत्ति व निगम कर, तीनों करों की मध्य मध्य उन होते हैं जिनका प्रभाव सीधे व्यक्ति या कंपनी को पड़ता है। यहाँ पर आप कह सकते हैं कि ये जो आपके सभी हैं ये आपके प्रत्यक्ष कर हैं, ठीक है। यहाँ पर आपका ये इनमें से कोई नहीं होगा, डी नंबर आपका हो जाएगा। ये सभी क्या हैं, ये आपके प्रत्यक्ष कर हैं ऑलरेडी। चलिए अगला क्वेश्चन आपका है कि पहली पंचवर्षीय योजना का मुख्य उद्देश्य क्या था? पहली पंचवर्षीय योजना का मुख्य उद्देश्य क्या था भाई? आठ का जवाब बिल्कुल सही है, फर्स्ट नंबर फोर्थ हो जाएगा, कृषि विकास, ठीक है। पहली पंचवर्षीय योजना आपकी उन्नीस सौ इक्यावन से छप्पन तक चली थी, जो कि हेरोल्ड डोमर मॉडल पर आधारित थी और इसका उद्देश्य था आपका कि कृषि विकास करके अर्थव्यवस्था को संतुलित किया जाए, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है अगर आपसे कि निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही है। देखिए भाई कौन सी युग्म आपकी सही है। यहाँ पर आपसे कह रहा है कि प्रथम पंचवर्षीय योजना जो आपका है पीसी महालनोबिस, तो भाई यह तो आपका गलत हो गया, क्योंकि पहली पंचवर्षीय योजना जो थी वो आपकी किस पर आधारित थी? हेरोल्ड डोमर मॉडल पर आधारित थी, है ना। जो द्वितीय पंचवर्षीय योजना थी वो आपकी कितनी में, तो आपकी पीसी महालनोबिस पर थी, तो ये भी गलत, ये भी गलत। थर्ड है तृतीय पंचवर्षीय योजना दिया है गाडगिल योजना, तो भाई ये भी पॉइंट आपका गलत है। तृतीय पंचवर्षीय योजना आपकी गाडगिल योजना पर आधारित थी। यहाँ पर कह सकते हैं कि यहाँ पर गाडगिल योजना, तो भाई ऑप्शन में ऐसा तो कोई ऑप्शन आपको दिख नहीं रहा है, है ना, कि आपके फर्स्ट और थर्ड को पहला भी नहीं है दूसरा भी नहीं है, तो तृतीय कोई तो है नहीं है। इस प्रकार से यहाँ पर कोई ऑप्शन आपका गलत माना जाएगा, ठीक है। तो नाइन का ऑप्शन कोई इसमें से ऑप्शन ही नहीं है आपका, ठीक है, ओके।
क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है कि समावेशी विकास किस पंचवर्षीय योजना का उद्देश्य है? अभी आपके रेलवे एग्जाम हुए, आरपीएफ का लोगों ने पेपर दिया, वहाँ पर ढेरों क्वेश्चन आपके पूछे गए यहाँ से। यहाँ पर समावेशी विकास किस पंचवर्षीय योजना का उद्देश्य है? तो दस का जवाब आपका यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन राइट बी, आपकी ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना में। याद रखिएगा कि ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना जो आपकी 2007 से 2012 तक चली थी, जो कि योजना आपकी सी रंगराजन द्वारा तैयार की गई थी, और इस योजना का उद्देश्य था तेज और समावेशी विकास करना। ठीक है, इस योजना में आठ दशमलव एक विकास का दर लक्ष्य रखा गया था, लेकिन सेवन पॉइंट नाइन विकास दर हासिल हुई थी। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है यहाँ पर कि निम्नलिखित में से कौन सा एक युग्म सही नहीं है? कौन सा युग्म आपका सही नहीं है? तो देखते हैं भाई, पांचवी पंचवर्षीय योजना उन्नीस सौ इकसठ से छाछठ दिया है, जो कि गलती है आपकी। पांचवी पंचवर्षीय योजना का जो समय है वो आपका है उन्नीस सौ चौहत्तर से, उन्नीस सौ चौहत्तर से लेके सेवेंटी नाइन तक, तो पहला ही आपका गलत हो गया। वहीं पर आपकी आठवीं बानवे सत्तानवे, ग्यारहवीं दो हज़ार सात से बारह, पहले आपकी उन्नीस सौ छप्पन, ठीक है, पहला आपका गलत हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि पांचवी पंचवर्षीय योजना का मुख्य लक्ष्य क्या था? पांचवी पंचवर्षीय योजना का मुख्य लक्ष्य क्या था? चलिए जवाब दीजिए बारह नंबर में। यहाँ पर बारह नंबर का जवाब हो जाएगा ऑप्शन राइट फर्स्ट, गरीबी उन्मूलन तथा आत्मनिर्भरता की प्राप्ति। ये पांचवी पंचवर्षीय योजना का मुख्य लक्ष्य था, गरीबी उन्मूलन तथा आत्मनिर्भरता की प्राप्ति। ठीक है, अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा कर केवल राज्य सरकार द्वारा लगाया जाता है? बताइए भाई, ऐसा कौन सा कर है केवल जो राज्य सरकार द्वारा लगाया जाता है? पंद्रह नंबर, तो केवल राज्य सरकार द्वारा लगाया जाने वाला आपका ये कर है आपका बी नंबर मनोरंजन कर। ठीक है, कौन सा है? तो आपका मनोरंजन आपका कर हो जाएगा। ठीक है, चलिए ये आपके कह सकते हैं केंद्र द्वारा आपका, आ, जैसे देखिए संपत्ति कर हो, आय कर हो, उपहार कर केंद्र सरकार के द्वारा लगाए जाते हैं, लेकिन ये आपका है जो आपके राज्य सरकार से होता है। अगला क्वेश्चन आपका, हाँ बस हमने यहाँ पर इतने क्वेश्चन आपके लिए थे, फिफ्टी प्रश्न लिए थे। तो इकोनॉमिक्स आपकी टफ हो सकती है, बट हम यहाँ पर तीन चार तीन पार्ट में लगभग आपकी कंप्लीट कर देंगे। 2019 में क्वेश्चन आपके पूछे गए हैं और कोई भी एग्जाम हो लगभग आपकी कॉमन ही आपके होते हैं। ठीक है, तो आज की वीडियो में इतना ही। तो आप लोगों के लिए जाते जाते वीडियो लाइक कर दीजिए और पीडीएफ आपको टेलीग्राम पे मिलेगी, प्लेलिस्ट आपको हमारे प्लेलिस्ट में मिलेगी। ठीक है, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।